कि नमास्कार दोस्तो मैं हुआरी नारायन कुमार आप देख रहें बीष्टी ओल टीप्स आप सभी का ब्यास टीप्स में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तो बीडियो को शुरू करने से पहले लिएनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं आपके एक लाइक से मेरा मनोबल दो गुना हो जाता है तो चलिए वीडियो को सुरू कर मुख्य मंत्री उध्यमी योजना के जितने सारे लभार्तिय भागलपूर से ये अब्डेट आ रहा है कि भागलपूर में क्या बताया जा रहा है कि 15 अप्रेल तक हर हाल में उप्योगता पर्मानपता को अप्लूट कर देना है मुख्य मंत्री उध्यमी योजना के जितने सारे लभूक है उनके द्वारा क्या है कि उप्योगता पर्मानपत पोर्टल पर जमान ही किया जा रहा है इस करण उध्यमी को फौन कर लभूकों से उप्योगता पर्मानपत अप्लूट करने का रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि जल से जल आप उप्योगता पर्मानपत अप्लूट कर दें जनिकारी के मुताबिक तीसरा किस्ट का जितनी सारे लाव लेने वाले हैं उन में से अरहाई सो लाभूके ने अपनी रासी का ख़च का विवरा विभागय पोर्टल पर जमा नहीं किया है जिनका थर्ड किस्ट मिला था उस में से तीसरा किस्ट में क्या हुआ था और हाई सो लाभूके ने अभी तक विभागय पोर्टल पर जमा नहीं किया है अगर तीसरा किस्ट भी आपका मिल गया है फिर भी एक अप्सन आपको आता है वहां पर तीसरा किस्ट वाले उप्योकता प्रमानपता आप अपलोड करेंगे समझ रहे हैं तो तीसरा किस्ट के जितने सारे लाभूक है तीन सो एक सेट में और हाई सो एसे लोग हैं जो अभी तक अपलोड नहीं किया है उनके लिए बताया जा रहा है जिला उधोग केंदर के महापरबंदग परदीप कुमार गवर ने बता है कि पोटल पर उप्योकता पर्मानपत्र जमा करने की अंतिम दिथी 15 अपरेल है सभी लाभूक पोटल पर अपना पर्मानपत्र जमा कर दें 15 अपरेल तक समस्कार मैं हूँ हरी नरायनकुमार अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फोलो करना ना भूले ताकि आप इस पर करके कोई भी वीडियो मिश ना करें तो जूड़िए हमारे साथ और देखते रह हो भी लग रहे है उधियामी योजना और बिहार स्टाटर पॉलिसिक की जनकारी के लिए आप जोइन करें उधियामी योजना गुरूप इस पेलिंग आप देख लिजेगा इतना लोगों ने अभी तक जोइन कर लिया है यू डी वाई ये माई योजना करके आप टेलिग् हो आजाएगा अब जोएन कर सकते हैं